आइसोग्राम चोलो को पांग में भीगो कर रात पर के लिए रखते भीगे हुए चोलो को उबाल ले चाह से पांच सीपी में ये चोले अच्छे से उबल जाएंगे फिर देड़ सो ग्राम ठमाटर, पचास ग्राम अद्रक, दस ग्राम हरी मिर्च का मिक्स्ट में पेस्ट बना ले और बने हुए पेस्ट को तेल अलग होने तक धून ले 30 ग्राम जीम पंजाबी छोले मसाला भुने पेस्ट में डाल कर चलाएं उबले हुए छोले एक ग्लास पानी के साथ कड़ाई में डाले और धीनी आज पर 10 मिना तक पकने लें आपके जीम पंजाबी मसाला से बने छोले तयार हैं इनको ताजे हरे धनिया के साथ गार्णिश करके सब करें आपके जीम आपके साथ